खबर श्योपुर से है, जहां रहने वाली एक युवती ने दो युवकों पर ब्लैकमेलिंग कर रेप कर पैसे ऐंठने के गंभीर आरोप लगाए हैं। जहां पीड़िता हिंदू समाज से है तो ब्लैकमेल करने वाले युवक मुस्लिम समाज से बताए जा रहे हैं। वहीं अब पूरा मामला थाने पर पहुंच चुका है और आगे की पुलिस कार्रवाई करने में जुटी हुई है। इसी पर देखिए यह खास रिपोर्ट। श्योपुर की रहने वाली पीड़िता द्वारा दोनों युवकों पर अश्लील वीडियो बनाकर रेप और ब्लैकमेल करने का आरोप लगाया गया और सिटी कोतवाली पहुंचकर शिकायत भी दर्ज करवाई गई। वहीं युवती की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी शानू उर्फ अब्दुल कासिम के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। वहीं इस मामले में विश्व हिंदू परिषद ने भी कड़ी कार्रवाई की मांग की है।
ये जो मामला है श्योपुर थाना क्षेत्र का मामला है, नगर का ही। और इसमें हमें जानकारी मिली कि एक लड़की को करीब तीन साल से एक विधर्मी परेशान कर रहा है और उसका वीडियो बना करके वायरल करने की धमकी दे करके उसको तीन साल से बराबर दैहिक और आर्थिक दोनों तरह का शोषण कर रहा है। ये सीधा सीधा लव जिहाद का मामला है, क्योंकि उसमें लड़के के द्वारा बताया गया कि आए दिन उसे धर्म परिवर्तन के लिए उकसाया जाता था और डराया धमकाया जाता था, जान से मारने की धमकी दे करके, और उसको है ना अश्लील वीडियो बना करके जो उसको बार बार टॉर्चर किया जा रहा था।
वहीं इस बारे में श्योपुर एसडीओपी राजू रजक का कहना है कि पीड़िता ने शिकायत दर्ज करवाई है कि आरोपी के द्वारा उसे ब्लैकमेल करके उससे रुपए लिए गए और उसके साथ दुष्कर्म किया गया। मामला लव जिहाद का है या फिर नहीं, यह तो विवेचना के बाद ही पता चल सकेगा। शिकायत के आधार पर कार्रवाई की जा रही है।
हाँ, आज थाना कोतवाली में फरियादी आई है, जिसने बताया कि करीब ढाई साल पहले एक मुस्लिम समुदाय के लड़के द्वारा उसको बहला फुसला कर उसका दैहिक शोषण किया और आर्थिक रूप से भी उसका शोषण किया है। इस रिपोर्ट पर थाना कोतवाली में अपराध पंजीबद्ध करके विवेचना की जा रही है।
पीड़िता ने आरोपियों पर धर्म परिवर्तन करने का भी आरोप लगाया, जिसको लेकर पुलिस तस्दीक में जुटी हुई है। वहीं जल्द ही आरोपियों की गिरफ्तारी की संभावना भी जताई जा रही है। Bureau report, MP news, Sheopur.